वक्त आगे है एक और IPL के मैच की Fantasy XI की टीम बनाने का और अगला मैच Royal Challenges Bangalore और KKR के बीच चिन्न स्वामी स्टीडियम में कहला जाएगा और इस वीडियो में हम बात करते है Fantasy XI की टीम की सबसे पहले डिसकस कर लेते हैं अब जरा बात कर लेते हैं तो पहले आते हैं विकेट की पढ़ना राया जगदीसन, जेसन रॉय, कप्तान नितरश राणा आदरे रसल, रिंकु सिंग, सुनील ननायन डेविड वीजे, शार्थुल ठाकुर, सुयष शर्मा उमेश यादफ, वरुण चक्रवर्ती अब बात कर लेते हैं फैंटेज 11 की टीम के बारे में विकेट कीपर की चोईस के लाब सबसे पहले चुनेंगे दिनेश कार्थिक को, जो कि हर मैच में RCB को एक बहुत अच्छी फिनिश देते थे पिछले सीजन तक लेकिन इस बार कोई बड़ी पारी नहीं है हला कि उन्होंने एक 28 रड़ों की पारी खेली थी पर उन्होंने एक बहुत अच्छी फिनिश नहीं दी थी तो उमीद इन से भी लगा जाएगी कि इस मैच में अच्छी बल्लेबाजी करेंगे अब बात आती है बैक्टर्स की तो सबसे बहुत आप चुनेंगे विराट कोली को हला कि पिछले मैच में गोल्डन डख हुए थे ट्रेंट बोल्ट के अगिंस पर यह हम सब जानते कि विराट कोली कितने बड़े बल्लेबाज हैं और इस सीजन में ऐसा लग रहा है कि वो उनका बल्लेबाजी का फ्लो वापस आ रहा है फिर आप चुन सकते हैं फाफ डू प्लेश को यहनोंने पिछले मैच में भी एक कमाल की पारी के ली थी उन्होंने पिछले मैच में बासर ड्रंस बनाया थे और काफी चक्के चौके लगाए थे फिर आप चुन सकते हैं वेंकेटिश अइयर को उन्होंने इस सीजन में एक सेंचुरी भी लगा दी है और वेंकेटिश अइयर के क्यार के लिए एक बहुत इंपोर्टेंट प्लेयर है फिर आते हैं आपके लॉड रिंकू इन्होंने पिछले मैच में 53 रिंस बनाए थे एक अट शदक जड़ा था और हर मैच में धीरे धीरे इनकी बैटिंग बहुत इप्रूव होती जा रही है फिर बात आती ओल राउंडेस की तो सबसे पहले आप चुनेगे गलेन मैक्सिल को जिन्होंने पिछले मैच में 77 रनों की एक कमाल की पारी केली थी और अपनी टीम को उस मैच में वापसी कराई थी विराट कूली की विकेट जाने के बाद फिर आप चुन सकते है वनिंदू हसरंगा को जो पिछले साल के सेकेंड हाईस विकेट टेकर रहे थे उन्होंने 26 विकेट शटकाई थी फिछ्टे सीजन में और इस बार भी वो कमाल की गेंद बाजी कर रहे हैं आकिर में बाद आती ही गेंद बाजों की तो सबसे पहले आप चुनेगे मौहमत सिराच को जो कि शुरुवाती ओवर्ज में जटके देने में बहुत अरज अक्षम है और इस IPL में पाव अपले में उनकी सबसे अच्छी एकॉनमी रही है उसके बार आप चुनेगे हरशल पडेल को जो कि उन्होंने पिछले मैच में तीन विकेट शटकाई थी और अपनी स्लोवर मन से बैट्समन्स को बहुत अरज अरज रज रजटके देते हैं और उनकी स्विंग के इन बाजी बहुत अच्छी होती है और आखिर में आप चुनेगे वरुन चक्रवर्थी को जो कि इस तीम के लिए बहुत अच्छे स्विनर है और सुनील नरायन के साथ ये स्पिन गीन बाजी कमान समा लेंगे आखिर में बार रादी क्याप्टन की और वाइस क्याप्टन की तो क्याप्टन के लिए आप चुन सकते हैं फाट डू प्लेसेस को झाल